प्रदेश में उद्योग को बढ़ावा देने कुलेकर सरकार की ओर से आए दे बड़े बड़े दावे किये जाते हैं लेकिन सवाल ये कि सरकार के दावों में आखर कितनी सचाई है क्या वर्तमान सरकार की नीतियों के कारण प्रदेश में उद्योग को बढ़ावा मिला है क्य प्रदेश की मनुहर सरकार का दावा है कि पिछले करीब साड़े आठ साल में इन्वेस्टमेंट को लेकर सकारात्मक माहौल बना है जिससे विदेशी निवेश के साथ साथ घरेलू उद्योग का भी बढ़ावा मिला है और इसका अलाब युवाओं को रोजगार के रूप में मिल रहा है हमारे माननी है मनुहर लाल खटर जी हमारे मुख्यमंतरी जी ने जो ये योजना शुरू की है यह इसमें यूओ की भागेदारी बढ़ेगी क्योंकि आपको भी पता है हमारे कि मैं सौना विदान सभा से आता हूं में आप देशन सरह से आता हूं तो उनकी आपनोची लेने में या ऐन ड़ी समयक्षा होती हैं इधर उदर काफी सारे दफ्तरों में जाते हैं रहका मुख्य होती है जो योजना मुख्यमंदरी जी ने शुरू कि उससे इसी तल्टी ऐस वह जयें, सारे काम और यह यूवाव की भागयदारी हमारे प्रदेश में काम के प्रति काफी बढ़ेगी और यूवाव को अच्छा रोजगार अपर नहीं इंडेस्ट्री यूजना है इस से जो कि मैं देख पा रहा हूं कि एक ही छत के नीचे सारे कार्या हो रहे हैं नीमिद समय में प बढ़िया है इससे युवाउं में रोजगार के नए अफसर खुलेंगे एक ही जगा आपको सब चीजे मिल जाएंगे एक ही पोर्टल पर आपको सब कुछ मिल जाएगा ये बहतरीन है ये योजना अर्याना सरकार की बहुत बहतरीन है जब इंडस्री लगेंगे तो वर्तमान की मनुवर सरकार का दावा है कि प्रदेश में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए कई सरहानिये कदम उठाए गए है मसलन कम्पनियों को एक निश्चित समय में ऑनलाइन क्लेरिस देनी हो इंस्पेक्शन को कम करने की बात हो इंस्पेक्टर राज खत्म करने की बात हो या फिर कंस्ट्रक्शन के लिए पर्मिट देने की बात हो नए उद्योग नीती में पारदर्शी और सरल बनाये गया है ताकि इंवेस्टर्स को किसी तरह की परिशानी से जूजना ना पड़े बता दें कि मनुहर राज से पहले उद्योग को लेकर कोई ठोस नीती नहीं बनाई गई थी जिसका खामियाजा इंवेस्टर्स को बुगतना पड़ता था विभिन विभागों में दलालों और विचौलियों का बोल बाला था जिससे परिशान उद्योग पती निवेश करने से कत्रानी लगे थे लेकिन अब मनुहर नीतियों की बज़र से विभिन कम्पनियों ने लाखो करोड़ रुपे का निवेश किया है आईटी उद्योग भी हमेरे हैं गुरुगराम के अंदर प्रयाप मात्रा में है लेकिन आज देश और दुनिया में उद्योग के नातेदी आगे बढ़ेंगे तो आईटी उद्योग के बाद अगर कोई उद्योग आता है तो वो फार्मसिटिकल उद्योग ही आता है दवा उद्योग ही आता है लोगों को स्वास की एक चिंता निश्योग से होने लगी है हेल्थ कॉंशेज अब हर आदमी हो गया है और वैसे भी कहा कि जो बेसिक निसेस्टीज है आदमी की उसमें रोटी, कपड़ा और मकान, शिक्षा, स्वास्त और सम्मान तो स्वास्त भी जो है उसमें one of the factor और अब तो बहुत ज़्यादा करोना के इस कारण से बहुत एक महत्पूर्ण विशे उबर करके आया है हर व्यक्ति अभी अपने स्वास्त की चिंता करने लगा है और जब स्वास्त की चिंता करेगा तो निश्य रूप से health services में pharmaceutical उद्योग इसका अपना एक महत्व है और इसको जब हम धान करते हैं तो अभी जो आप लोग ने जिन स्वेशे के उपर चर्चार्ज की है बल्क ड्रग की योजना और इस बल्क ड्रग की योजना में अभी तक क्योंकि हमारे हाँ बहुत सी चीज़ें विदेश के उपर हम निर्वर होते थे raw material के उपर भी निर्वर होते थे हलांकि दवाई हमारे हाँ पहले भी कम नहीं बनती हैं प्याव बनती है 50% of the share of the world ये आज भी हम उसमें एक परकार से contribute करते हैं यहने अमेरिका जैसे देश का 40% की supply तो हमारे यहां से होती है UK जैसे देश की 25% drug की supply वो हमारे यहां से होती है लेकिन क्या इसमें और आगे बढ़कर के क्योंकि हमारे हाँ कोई talent की कमी नहीं है हमारे जितने scientist हैं, engineers हैं, इन सब बातों का जैसे बढ़ाया भी उनकी कोई कमी नहीं है लेकिन उनका हम उपयोग अपने हाँ कर पाए यह हमारे जो assets हैं, इनका उपयोग हम कर पाए इसके लिए जो योजना बनाई जा रही है, उसके अंदर निश्य दूरूप से हरियाना में हम आगे बढ़ने के लिए अपने आपको offer करते हैं हरियाना जितनी भी दिशाओं में आगे भले होगा, लेकिन scope बहुत ज़्यादा है और scope के नाते से हम हर परकार के investor को अपने यहाँ लाने के लिए तयार है रोजगार के लिए देने के लिए शिक्षा, यह हमारे हम प्यापत है जैसा बताया गया कि हमारे हैं डेड़ सो pharmaceutical colleges और institutions यह यहाँ है अगर क्यों फर्मेसी की में बात करता हूँ तो पता दी, प्रदेश के उद्योग लगानी के लिए किसी भी कंपनी को करीब 78 तरहे की services की जरूरत होती है जिसमें pollution, labor, department से license लेना, बिजली की सही उपलब्धता या फिर जमीन और construction की बात हो, मनुपर सरकार की नई उद्योग नीती के कारण एक common form की जरीए, कंपनीों को ये सारी सुविधा, cashless, faceless और एक निश्चिन समय में दिया जा रहा है पताते चलें कि साल 2017 के मई से online system की शुरुवात की गई थी और तब से अब तक इस यवस्था की तरहे कई हजार कंपनीों को clearance दिया जा चुका है यही नहीं, सरकार के सफल प्रयासों की वजह से हर रोज सैक्रो सर्विस request online portal पर आती है जिससे एक निश्चिन समय में department की ओर से clearance दिया जा रहा है यही नहीं, सरकार की ओर से कंपनीों को deemed clearance देने की भी विवस्था की गई है जिसके तहट अगर कोई department किनी कारणों से निवेशकों को 45 दिनों के अंदर clearance नहीं दे पाता है ऐसी स्थिती में विभाग की ओर से उसे deemed clearance दी जाती है किसी भी प्रदेश के विकास में उद्योग एहम रोल अदा करता है ऐसे में यहां यह कहना कलत नहीं होगा कि प्रदेश सरकार की ओर से लागो की गई उद्योग नीती एक सरहानिय कदम है जिसका फाइदा प्रदेश की आवाम को कई रूप में मिल रहा है प्रदेश के वर्तमाल सरकार की ओर से investment summit को लेकर कई मौके पर बड़े बड़े दावी किये गए है सरकार का दावा है कि इस्ते प्रदेश में लाखो कड़ो रूपे की नई investment आए है जिससे प्रदेश के विकास को नई दिशा मिली है लेकिन सवाल ये कि सरकार की इन दावो में आखर कितनी सच आई है इस रिपॉर्ट में देखिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल साल 2016 के मार्च महीने में दो दिनों तक हैपनिंग हरियाना इन्वेस्मेंट समिट का आयूजन किया था इस समिट का मकसद साफ था प्रदेश में कुद्यों को बढ़ावा देना ताकि रोजगार के साथ साथ विकास को रफ्तार दी जा सके मुख्यमंत्री मनोहर लाल का दावा है कि उनकी सरकार अपनी सोच में कामियाव रही है इन्वेस्टर्स की ओर से प्रदेश को उम्मीद से पांच गुणा अधिक देने की कोशना की गई दरसल शुरुवात में मनोहर सरकार को एक लाख करोड रुपए के निवेश की उम्मीद थी लेकिन निवेशकों ने पांच दश्रम लव 84 लाख करोड रुपए का निवेश करने की कोशना की साथ ही 357 MOU भी साइन हुए थे गुरुग्राम में आयोजित इस इन्वेस्मेंट समेट के बाद हरियाना, राधिस्थान, महराष्ट्र और पंजाब जैसे राज्यों को कहीं पीछे छोड़ दिया था हालांकि ये भी जानना ज़रूरी है कि कम्पनियों की और इन्वेस्मेंट की गोशना एक बात है सबसे पहले इन्वेस्टर समेट किया इन्वेस्टर समेट के अंदर साड़े तीन सो एमोई जिसमें लगबग छे हो गई है और या फिर भी पाइपलाइन में जो वाकी है उनसे भी बातचीत चल रही है हर इंडस्री के साथ हमने रिलेशन्शिप मैनेजर लगाया कि आपने मूई किया आप आई हमारे हां कोई उनकी डिमांड होती है कोई सबसीडी होती है किसी प्रकार का रियायत चाहिए है वो हम जो हमरे सरकारी परलसी के अंतर हमारे दायरे में है उसके उपरम काम कर रहे हैं इसके लिए कुछ स्पेशल कंसेशन एरिया वाइज भी दिये हमने कि जो हमारे ब्लॉक्स C और D है हर्याना के चार प्रकार के ब्लॉक A, B, C, D C और D ब्लॉक में प्रात्मित आम देत हम हर यूवक के अंप्लाइमेंट के बदले तीन अजार प्या महिना उस इंडस्ट्री को तीन साल तक देते रहेंगे ताके हम चाहते हैं कि विल इंडस्ट्री गुरुग्राम फृताबाद इसके आसपास न बनी रहे ये इंडस्ट्री दूर दराज अलाकों में जहां भी इंडस्ट्री कम है उसमें भी जाने चाहिए ताके वहां का युवक अपने रोजगार को अपने घर के आसपास ले सके किसी भी प्रदेश में उद्योग को तभी बढ़ावा मिल सकता है जब वहां का इंफास्ट्रक्चर मस्बूत होगा यानि बिजली पानी सड़क इंटर प्रदेश में बढ़ते निवेश से लाखों युवाओं को रोजगार मिलेगा और अब जबकी मनोहर सरकार अपने कारेकाल के साड़े आठ साल पूरे कर चुकी है ऐसे में सरकार का दावा है कि हजारों युवाओं को रोजगार मिला है इस एनिवेस्टिमेंट में मख्यरों से जो प्रोजेक्ट है ग्लोबल सिटी गुरुगाम में एक जार असी एकड़ में ये ग्लोबल सिटी का एक निर्मार किया जाएगा जमीन पहले से एचाहेडीसी ने अक्वार कर रखी है और एक आइकोन जिसको गाना चीए एक सिटी ये एक बनेगी सिटी विजन सिटी जिसको कह सकते हैं गुरुगाम के अंतरगत ही ये एक नई सिटी जो एक सिंगल जिसको एक प्लैनिंग में सिंगल फेस प्लैनिंग में जिसका एक किया गया उसका योजना बनाई गई है यहां भी हम ग्लोबल सिटी को एक अंतराश्टिय सर के लवल केक सिटी बनाएं तेरा कंपनियां उसके अंदर बहुत पर्मुक कंपनियां जो हैं वह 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 पर आई हैं दुबई इन्वेस्टमेंट शोभारे लिटी डेनूबे प्रॉपर्टी नखील डीपी वर्ड लेंक्टन प्रॉपर्टी गल्फ इस्थामिक तो ऐसी तेरा पर्मुक कंपनियां हैं जो डुल्पर्ट के नाते से और दुबई अपने आप में जो रियल स्टेट का काम हैं हम ऐसे जो लगए होंगे उनको मालूम होगा कि बहुत हाई क्लास हाई लवल की बिल्डिंग्स वहां है एमार खास करके बहुत बड़ा डुल प देने के लिए समय समय पर विदेश का दौरा भी करते हैं और उद्योखपत्यों को निवेश करने के लिए प्रेलित करते हैं लेकिन यहां आपको सीम मनोहरलाल से चुड़ी एक बहुत दिल्चस्प जानकारी देते हैं मुख्यमंत्री मनोहरलाल का जीवन इतनी साद्गी भ पाटना पसंद है लेकिन सक्ता की बाग दोर संभालने के बाद मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने साल 2015 में पास्पोर्ट बनाया और फिर पहली बार शिष्ट मंडलों के साथ कनाड़ा और अमेरिका के दौरे पर गए मुख्यमंत्री मनोहरलाल का दोरा निवेशकों को काफी प्रभावित किया और अब उसका लाप आवाम को मिल रहा है प्रदेश की वर्तमान सरकार अपने सधे हुए कदमों के साथ हरियाना को आके ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है लेकिन यहाँ यह देखना भी एहम होगा कि आने वाले वक्त में सरकार की ओर से उठाए गए कदमों का जंता पर कितना सरपड़ता है मनोहर सरकार का दावा है कि नए उद्योग नीती से प्रदेश में फैले भष्टाचार पर बहुत हद तक अंकुष लगाया जा सका है जिसे देश के दूसरे राज्यों की तुलना में हरियना में निवेशकों की तिलचस भी बढ़ी है और इसका लाफ प्रदेश में गरीब से गरीब लोगों को कई रूप में मिल भी रहा है ये रिपोर्ट देखे वर्तमान की मनोहर सरकार का पहले दिन से प्रदेश को नई उचायों पर ले जाने का दम भर रही है लेकिन इसके लिए सबसे जरूरी था प्रश्टाचार पर अंकुष लगाना मुखे मंत्री मनोहर लाल का दावा है कि इसमें नई उद्योग नीती बेहद कारगार कदम साबित हुई है पता दें कि सरकार के पास CLU में बड़े स्तर पर फैले प्रश्टाचार की खबरे थी जिसमें नेताओं और सरकारी अफसरों की मिली भगत होती थी लेकिन अपने लक्षे की ओर आगे बढ़ते हुए मनोहर सरकार ने मेक इन इंडिया की धीम पर अपनी महत्व कांगशी नीती के जरिये हरियाना के ओद्यों के गविकास का रोड मैप तयार किया है जिसमें रष्टाचार पर अंकुष लगाने के साथ प्रदेश में डिवेश और रोजगार बढ़ाने पर फोकस किया गया है यानि कुल मिलाकर इस नीती का मकसद इस ओफ डूइंग बिजनस एवं जीरो डिफेक्ट और जीरो इफेक्ट रखा गया है जिसके तहट व्यापार और उद्यों को सुगम बनाने, संतुलित ओद्यों के विकास करने, मैनिफैक्टरिंग और सर्विसेस सेक्टर को बढ़ावा देने, स्वास्त ओद्यों के खांहौल बनाने, क्लस्टर जोन को बढ़ावा देने, स्किल का विकास करने, इंडस्ट्री को वैट, स्टैंप ड्यूटी, बिजली, ब्याज आदी में रियायत देने, ट्रोजेक्ट क्लेरिंस को सरल बनाने और व्यापारियों को कई सहुलियते देने का वादा किया गया है। को कड़ा सकते हैं, यहां हमने स्किलिंग के लिए उन्विश्टी अलेक्शे बनाई है, जो वाइस चांसलर स्किलिंग उन्विश्टी के वह भी गये थे साथ में इस मिटिंग के लिए, और जुमारा फोरन कोपरेशन डिपार्टमेंट हैं, उनके भी पावन चोधरी जो एड आस्ता में खोला है, हमने अपनी और से एक लाख नौजवानों की ऐसी संख्या रखी है, कि हम देश के दुनिया के विभिन देशों में, एक लाख लोगों को बेजने के अपनी स्किलिंग की तहरी कर सकते हैं, चाहे वो स्किल यूनिश्टी के माध्यम से हो, चाहे हरियाना जो खास करें के आई-टे-ई-ट्रेंड ऐसे बच्चे हैं और जोजवान हैं, वो वहां की इंडेस्टी के लिए जा सकते हैं, रियल एस्टेट ड्वल्मेंट में भी वहां पर जवावशक्ता होती हैं, मैचसिंस की टैल के जो लगाने वाले लोग हैं, इलेक्टिशिंस हैं इस परकार के जो लोग हैं, उनकी ट्रेने कराकर कहां बेज सकते हैं बता दें कि हरियाना का एह मुकाबला दिल्ली, पंजाब और राजिस्थान जैसे राज्यों से हैं, और यही कारण है कि उद्योग नीती में पड़ोसी राज्यों की नीती का भी विशेश ध्यान रखा गया है इस ओफ डूइंग बिजनस के लिए कई नए प्रावधान भी शामिल किये गए हैं सभी प्रोजेक्ट के अप्रूवल के लिए 45 दिनों के समय सीमा तै की गई है उद्योग विभा के मताबिक नई पॉलिसी के साथ हर्याना की कोशिश ना सिर्फ उद्योगों के पलायन को रोपनी की है बल की रणनीतिक रूप से पड़ोसी राज्य के उद्योगों को अपने राज्य में आकरशित करनी की भी है दिल्ली और NCR के उद्योगों को आकरशित करनी के लिए कुंडली, मानिसर, पलवल इंडेस्ट्रियल कॉरिडोर पर IT, इलेक्ट्रोनिक, फार्मा और बेडिकल शेत्र की कम्पनियों को रियायत दी जा रही है UP से सटे फरिदाबाद और पलवल में भी इंजिनियरिंग, फुटवेर और फूड प्रोसेसिंग इंडेस्ट्री को स्थापित करने की कोशिश जारी है साथी पंजाब सीमा से सटे जिलों में इंजिनियरिंग, आटो पार्ट और लेदर गुड से जुड़े उद्योगों को बसाने पर जोर दिया जा रहा है इसके अलावा राद्यस्थान की ओर आकरशित हो रही मेटल इंडस्ट्री के लिए रेवाडी में इंफार्स्ट्रक्चर विकास पर जोर दिया गया है हमने एक निवेश निवेशक उनका जो समयलन किया था उसमें भी बड़े बड़े लोगों ने आकर के इच्छा अपने व्यक्त की कि हम यह रिया में निवेश करना चाहते हैं और उसके पीछे के जो एक मुख्य करन था कि मने इज ऑफ डोइंग बिजनस इसके उपर काम किया हर्याना दुजार चौदा में चौदवे स्थान पर था इज ऑफ डोइंग बिजनस में हमने इस पर काम किया हमकरी बूरोक्रेटिसीन हैं बहुत अच्छे लोग हैं उसमें उन्होंने से हमने काम क्या मिल करके 17 विभागों की सब जितनी भी प्रमिशन्स हैं, लाइसेंस की क्लिरेंस हैं, वो सब एक छत के नीचे, टाइम बाउंड मैनर में 45 दिन के अंदर अंदर डीम्ड क्लिरेंस मिलेगी, ये हमने उद्योग पती को, एंटर्परनेर को व्रोसा द हर्यणा की लोकेशन है, ये भी हमको लाब दे रही है, दिली को तीन तरफ हम घिरते हैं, दिली के इंडिकट होने कान से, हमको एक उसका बेनिफिट भी है, तो इस परकार से उद्योग को भी हम आगे बढ़ा रहे हैं, किसान को आगे बढ़ा रहे हैं, युवा को रोजगा की प्लेट फर्म के साथ जोड़ करके, क्योंकि करप्शन में एक बड़ा फैक्टर होता है, युमन इंटरफेस, जीन योजना और सिवाओं के लिए, युमन इंटरफेस का सिस्टम अगर ज़्यादा होगा, डिस्क्रिशनरी पावर ज़्यादा होगी, तो वाँ करप्शन क कि पहले जमीनों के CLU दिये जाते थे, ये मुख्यमंत्री के ऑफिस में, हलांकि डिपार्टमन का काम होता है, डिरेक्टर टाउन कंटी प्लानिक का काम है, लेकिन सिस्टम क्या थे, कि इसको फाइल को CM ऑफिस में घुमा करके बेजा जाता था, वाँ जरूर आती थी, हमने मनुहर सरकार अपनी उद्योग नीती के जरिये प्रदेश को एक नई उचाई देने में सफल साबित हो रही है, बावजूत मनुहर सरकार की ओर से अभी आवाम के हित में बहुत कुछ किया जाना बाकी है, जिससे आम लोगों को फायदा पहुचाया जा सके, ब्यूरो रिप किसी भी प्रदेश के लिए लगू और मध्यम उद्योग रीड की हड़ी मानी जाती है, ऐसे में प्रदेश की मनुहर सरकार का दावा है कि इन उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए कई सरहानी कदम भी उठाए गए हैं, ये रिपॉर्टर किसी भी प्रदेश के विकास के लिए लगू और मध्यम उद्योग को बढ़ावा दिया जाना बेहत ज़रूरी है, ऐसे में मनुहर सरकार ने बड़े उद्योगों को बढ़ावा देने के साथ-साथ लगू और छोटे उद्योगों पर भी अपना फोकस किया, मतलब साफ था, इन उद्योगों के माध्यम से बेरोजगारी दूर करने के साथ-साथ प्रदेश के जीडीपी में ग्रोथ लाना, इसके लिए मनुहर सरकार ने केंद्र की मेकिन इंडिया और स्टार्टप इंडिया की दर्स पर प्रदेश में भी लगू एवं मन जोले उद द्योगों को बढ़ावा देने के लिए काम शुरू किया, लेकिन प्रदेश सरकार के लिए रहा इतनी आसान नहीं थी। आनलाइन फ्रक्रिया के शुरूआत की और उद्दमियों को एक नई उर्जा के साथ काम करने के लिए प्रेरित किया, इसका परिणाम प्रदेश में बढ़ते लगू उद्योग और रोजगार को देखकर साफ लगाय जा सकता है। इसमें कोई शक नहीं, किसी भी प्रदेश के लिए लगू और मध्यम उद्योग रीड की हट्डी साबित होता है। ऐसे में प्रदेश के मनुहर सरकार की ओर से लगू उद्योग को बढ़ावा देने के लिए उठाए गए कदम सरहानी है। ब्यूरो रिपोर्ट सूरिया समाचार तो विकाश्चुल हरियाना के जरीए आपने देखा कि कैसे मनुहर राज में नए उद्योग को बढ़ावा दियाज रहा है। जिससे प्रदेश खुशाली की ओर बढ़ सके। हमारे साथ फिल हाल इतना ही देजे जाज़त नमस्कार। करेंगे हैं लो थेज़त नमस्कार।